लोकतांत्रिक व्यवस्था में कोई भी पार्टी कहीं से चुनाव लड़ सकती है। जहां तक बात रही है दलित भाइयों की, तो वो किसी की निजी संपत्ति नहीं है। chirag paswan जी, हमारी पार्टी एक जाति की नहीं पूरे जमात की बात करती है और काम करती है। तो ऐसे नेता जो हर किसी के सुख दुख के सहभागी हैं, उनको जनता के दिल से निकालना मुझे लगता है कि असंभव है।
है मायावती, जमीन मिली नहीं। उत्तर प्रदेश की उत्तर प्रदेश का कोई भी दल जो एक वर्ग विशेष की राजनीति के लिए जाना जाता है, चाहे वो बसपा हो या समाजवादी पार्टी हो, बिहार में जमीन तलाशने में अब तक नाकाम रही है। लेकिन महागठबंधन की कोशिश है कि chirag paswan के पैरेलल एक दलित यूथ चेहरा बिहार में खड़ा किया जाए और शायद इस कोशिश, ये प्रयास जो है वो chandra shekhar azad ravan के रूप में ये कहिए कि मेटरलाइज होता हुआ दिख रहा है। ये कितना गुल खिलाएगा, क्या ये वास्तव में chirag paswan के पैरेलल खड़ा हो पाएंगे, क्या बिहार की जनता इनको chirag paswan के पैरेलल स्वीकार करेगी, ये सवाल भविष्य के गर्त में है। क्योंकि मायावती ये प्रयोग करके देख चुकी हैं, मायावती को बिहार की जनता ने स्वीकार नहीं किया, फिर भी महागठबंधन की कोशिश है। और देखिए कितना मेटरलाइज होता है ये वक्त के गर्भ में है, लेकिन महागठबंधन अपने इस प्रयास में लगा हुआ जरूर है। chandra shekhar azad ravan की बिहार में रैली, उसमें भीड़ और उस भीड़ के आलोक में पॉलिटिकल हलकों में ये चर्चा होना कि चार से पांच सीट महागठबंधन chandra shekhar azad ravan की पार्टी को बिहार में दे सकती है, ये कहीं ना कहीं इस बात का संकेत जरूर दे रहा है कि ये chirag paswan के पैरेलल एक यूथ दलित चेहरा, एक दलित आइकॉन खोजने की तलाश में है और वो तलाश रावण के रूप में इनको मिलता हुआ दिख रहा है।